प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दस की विज्ञान की worksheet number 72 करेंगे बच्चों। आज का टॉपिक है बच्चों कचरा प्रबंधन। दैनिक जीवन में हमारे क्रियाकलापों से बहुत सारा कचरा उत्पन्न होता है। हमारे जीवन शैली में सुधार के साथ कचरे की मात्रा भी बहुत अधिक बढ़ गई है। पैकिंग के नए तरीकों ने भी अजैव निम्नीकरणीय कचरे में वृद्धि की है। कचरा बच्चों दो प्रकार का होता है, जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय। जैव निम्नीकरणीय जो आसानी से अपघटित हो जाता है, लेकिन अजैव निम्नीकरणीय आसानी से अपघटित नहीं होता। कचरे में निम्न पदार्थ होते हैं। जैविक कचरा जो पदार्थ है, वो पदार्थ जो सूक्ष्म जीवों द्वारा सरल पदार्थ में बदल दिए जाते हैं, जैसे जैविक पदार्थ अथवा कचरा कहलाते हैं। जैविक कचरा या जैविक पदार्थ कहलाता है। ऐसे जो पदार्थ हैं वो जैविक पदार्थ कहलाते हैं। उदाहरण के लिए फलों, सब्जियों के छिलके, कागज, गोबर इत्यादि सूक्ष्म जीवों द्वारा आसानी से मिट्टी में परिवर्तित कर दिए जाते हैं या इनको अपघटित कर दिया जाता है। अजैव कचरा, अजैविक कचरा वो पदार्थ होते हैं जो सूक्ष्म जीवों द्वारा सरल पदार्थों में नहीं बदले जा सकते, जैसे प्लास्टिक और पॉलीथीन। तो बच्चों कचरा प्रबंधन के तरीके के बारे में जानेंगे। बायोगैस प्लांट, इसमें जैविक कचरे का उपयोग करके बायोगैस या खाद बनाई जा सकती है। ढलाव, ढलाव एक निचला क्षेत्र होता है जहां पर कचरे को डाला या दबाया जा, जा सकता है। इसका भराव क्षेत्र के लिए कचरे का प्रयोग किया जाता है। इसमें पुनःचक्रण, इसका अर्थ है कांच या धातु से बनी वस्तुएं तथा ऐसी वस्तुओं का पुनःचक्रण करके नई उपयोगी वस्तुएं बनाना। जब तक अति आवश्यक न हो इन पदार्थों का निर्माण नहीं करना चाहिए। इनकार, इसका अर्थ है ऐसी चीज़ों का उपयोग करने से इनकार करना जो हमारे पर्यावरण को हानि पहुंचाती है, जैसे प्लास्टिक के थैले का उपयोग को इनकार करना। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, इस प्लांट में नाले के पानी को नदियों में डालने से पहले साफ किया जाता है बच्चों। कंपोस्टिंग, जैविक कचरे को गड्ढा खोद कर दबा दिया जाता है, लगभग तीन महीने में ये खाद बन जाती है। पुनः उपयोग, यह तरीका पुनः चक्रण से भी बढ़िया है। इस विधि में हम वस्तु का बार बार प्रयोग करते हैं, जैसे प्लास्टिक के जार, बोतलें आदि रसोई घर में सामान को रखने में उपयोग की जा सकती है। पुनः प्रयोजन, इसका अर्थ है जब कोई वस्तु जिस उपयोग के लिए बनी है जब उस उपयोग में नहीं लाया जा सकती तो उसका किसी और रूप में उपयोग किया जा सकता है। जैसे टूटे चीनी मिट्टी के बर्तन को पौधे लगाने में उपयोग कर सकते हैं, गमले बना सकते हैं, उनके टूटी हुई बाल्टी के डस्टबिन बना सकते हैं। तो इस तरह से हम पुनः प्रयोजन कर सकते हैं। ये थे कचरा प्रबंधन के तरीके बच्चों। आइए इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आप किस प्रकार से कचरा प्रबंधन में सहायता कर सकते हैं? कोई दो उपाय लिखिए। तो आप दो उपाय लिख सकते हैं बच्चों, <clears throat> पुनःचक्रण और पुनः उपयोग, और इनकार भी लिख सकते हैं, पुनः प्रयोजन भी लिख सकते हैं। पुनः उपयोग इनमें से दो छांट के आप लिख सकते हैं। हमारे द्वारा उत्पादित उत्पादित अजैव निम्नीकरणीय कचरे से क्या क्या समस्याएं उत्पन्न होती है? एक तो पर्यावरण प्रदूषित होता है, इसमें वायु प्रदूषण आता है। वायु के अंदर जब इन वस्तुओं को जलाया जाता है तो वायु प्रदूषण होता है। यदि इनको जल में डाल दिया जाए इस कचरे को तो जल प्रदूषण हो जाता है और भूमि प्रदूषण भी इसकी वजह से होता है। जैसे प्लास्टिक है, क्योंकि ये कचरा अपघटित नहीं होता, इसकी वजह से भूमि प्रदूषण हो जाता है। तो तीसरे में क्या है, ऐसे दो वस्तुओं के नाम लिखें जो पुनर्चक्रण की जा सकती है, पुनर्चक्रित की जा सकती हैं। ऐसे है कागज़ है, प्लास्टिक है, धातु है बच्चों, कागज़, प्लास्टिक, धातु। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट किस प्रकार उपयोगी है? क्वेश्चन नंबर चार में आप लिखेंगे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, इस प्लांट में नाले के पानी को नदियों में डालने से पहले साफ किया जाता है। इस तरह से ये उपयोगी है क्योंकि खराब पानी साफ हो जाता है। यदि आप प्लास्टिक के थैले को ना कहे तो किस चीज़ से बना थैला प्रयोग करोगे और क्यों? हम प्रयोग करेंगे जूट से बना हुआ थैला। कौन सा थैला? जूट से बना हुआ थैला, क्योंकि ये पर्यावरण हितैषी।